आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए दही वड़ा की recipe. ये recipe मैं बहुत ही इजी तरीके से बनाऊँगी और ये वड़ा मुँह में जाते ही घुल जाएगा, इतना टेस्टी और फ्लफ़ी बनती है कि मैं क्या बताऊँ। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो चलिए फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। तो दही बड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम आधा कप moong daal लेंगे और आधा कप urad daal, दोनों को हम भिगो लेंगे रात भर के लिए पानी में। और इसके बाद इसका एक्स्ट्रा पानी सब निकाल देंगे। जब भी आप भिगोए तो धोकर ही भिगोए। फिर इसका पानी निकालने के बाद इसका हम स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। तो चलिए पीस लेते हैं इसे, दरदरा नहीं पीसना है, बिल्कुल स्मूथ पीसना है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो इसी तरीके से हम सारा पीस कर तैयार कर लेंगे, यानी मूंग और urad daal दोनों को अच्छी तरीके से स्मूथली पीस कर तैयार कर लेंगे। और इसकी कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हैं, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है क्योंकि इसमें ऑलरेडी थोड़ी बहुत पानी रहती है, तो इसी पानी से काम चल जाएगा। तो पानी बिल्कुल भी नहीं डालें आप, ऐसे ही आपको पीस कर तैयार करना है। अगर आप पानी डालिएगा तो बेटर क्या हो जाएगा, पतला हो जाएगा, इसलिए बिना पानी डाले ही पीसना है। और देख सकते हैं कितना स्मूथली हमारा पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। और ये देखिए बहुत ही ज़्यादा स्मूथ, बस ऐसे ही स्मूथ और फ्लफ़ी बनाना है ताकि जो हमारा पकौड़ा है बिल्कुल फूली फूली बनकर तैयार हो और अंदर से सॉफ्ट हो। बस इसमें स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे और आधी चम्मच kali mirch powder और इन दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और देख सकते हैं इसका पेस्ट कैसा है, बिल्कुल स्मूथ है और ऐसे ही हमें चाहिए। तो इसे चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, एक कटोरी में पानी ले लेंगे और बैटर का एक दो बूंद इसमें डाल लेंगे। अगर बैटर फैलेगा नहीं तो इसका मतलब परफेक्ट है, अगर फैल गया तो इसका मतलब पतला है, तो इसलिए आप पानी बिल्कुल भी नहीं डालें। तो चलिए फटाफट से इसे फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने तेल को मीडियम गरम कर लिया है और मीडियम गरम तेल में ही हम सारे पकौड़े तल लेंगे। तो एक बार में जितना आ सके उतना ही डालें और मीडियम यानी हाई मीडियम फ्लेम पर ही हम पकाएंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम पर भी नहीं पकाएंगे, नहीं तो ऊपर से कलर आ जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। इसलिए हम हाई मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। और देख सकते हैं कितना अच्छा तरह तरीके से फूल का तैयार हुआ है हमारी ये पकौड़ा यानी वड़ा। तो इस तरीके से बड़े इजी तरीके से आप ये पकौड़ा बनाकर तैयार कर सकते हैं और बिल्कुल अंदर से सॉफ्ट स्पंजी बनकर तैयार होती है। तो अच्छा खासा इसमें कलर भी आ गया है। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम बाकी सारे बैटर का भी पकौड़ा बनाकर तैयार करेंगे। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरीके से फूल गई है। तो बस ऐसे ही चाहिए, इससे ज़्यादा डार्क कलर तक हमें नहीं फ्राई करना है, बस हल्का लाइट कलर आ जाए इतना ही काफ़ी है।
तो इसी तरीके से चलिए सारे हम निकाल कर तैयार कर लेते हैं और बचे हुए बैटर का भी बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो देख सकते हैं कितना इजी है बनाना, बस छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है। और इसी तरीके से मैंने बहुत सारे पकौड़े बनाकर तैयार कर ली है, यानी बड़ा बनाकर तैयार कर ली है। और देख सकते हैं कितना फ्लफ़ी और स्पंजी बनकर तैयार हुआ है। तो सबसे पहले तो इसे हमें पानी में डुबो के रखना है। तो इसके लिए मैंने आधी भगोना के करीब पानी ले लिया है और इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, यानी एक चम्मच के करीब नमक, आधी छोटी चम्मच हींग और इसे हम मिला लेते हैं। हींग से टेस्ट बहुत अच्छा आता है, आप इसलिए आपके पास हींग है तो ज़रूर डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। फिर हम ये सारे वड़ा डालेंगे और इसको हम आधे से एक घंटा के लिए भिगो के रखेंगे ताकि जो है ना पानी सोख लेगा वड़ा तो और भी स्पंजी एकदम सॉफ्ट बनकर तैयार होगी। तो ज़रूर आधी या पौने घंटा या एक घंटा ज़रूर रखें। तब तक हम आधा कप मैंने दही ली है और इसमें आधा कप चीनी डालेंगे और अच्छी तरीके से इसे फेंट लेंगे दही चीनी को। और चलिए फेंट लेते हैं। तब तक हमारा एक घंटा बाद मैंने ये देख सकते हैं बड़ा हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से पानी में फूल गया है और ये देखिए कितना स्पंजी है। तो ज़रूर आधा से एक घंटा ज़रूर भिगो के रखें ताकि ये बड़ा हमारा बिल्कुल स्पंजी बन सके। और ये देखिए कितना परफेक्ट बड़ा बनकर तैयार हुआ है, बिल्कुल फूली फूली और स्पंजी स्पंजी, बिल्कुल भी टाइट नहीं है, बिल्कुल सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। मैं इसे कट करके भी दिखाऊंगी। तो चलिए इसी तरीके से इसका एक्स्ट्रा पानी हम निचोड़ लेंगे, जितना हो सके इसका एक्स्ट्रा पानी हमें निचोड़ लेना है। तो इसी तरीके से आपको जितना खाना है उतना आप प्लेट में निकाल लें। तो मैं पाँच से छः निकाल लूँगी। तो इसी तरीके से मैंने पाँच से छः वड़ा को निचोड़ कर निकाल लिया है और इसमें हम डालेंगे जो हमने दही फेंटी थी ना, दही और चीनी मिक्स कर कर उसे हमें डाल लेना है। दही को अच्छी तरीके से वड़ा में डुबो लेना है, यानी वड़ा को दही में अच्छी तरीके से डुबो लेना है, तभी तो दही दही वड़ा कहलाएगा। तो अच्छी तरीके से इसे डुबो लेने के बाद इसमें हम डालेंगे फिर ilmi ki chutney मीठी चटनी। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मैं इसका लिंक्स लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप चेकआउट कर लेना। तो देख सकते हैं इमली की खट्टी मीठी चटनी डाल लेंगे इसी तरीके से, अच्छी तरीके से दो चम्मच के करीब मैंने डाली है। और इसमें डालेंगे Hari chutney धनिया पत्ते की, इसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ से चेकआउट कर लेना, क्योंकि ऑलरेडी इमली की खट्टी मीठी चटनी और हरा धनिया की चटनी मेरे वीडियो पर अवेलेबल है मेरे यूट्यूब चैनल पर, तो ज़रूर से ज़रूर आप चेकआउट कर लेना। तो इसी तरीके से डाल लेना है इमली की खट्टी मीठी चटनी और Hari chutney. और थोड़ा सा हम काला नमक डालेंगे एक पिंच के करीब, और एक पिंच डालेंगे हम lal mirch powder। आप चाहे तो इस जगह पे चाट मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ, बहुत ही सिंपल बना रही हूँ। और आप देख सकते हैं हमारा वड़ा खाने के लिए बिल्कुल तैयार है और इसका कलर भी बिल्कुल परफेक्ट है और लग रही है ना बिल्कुल बाजार जैसी वड़ा। तो ये देखिए मैं काट के भी दिखा रही हूँ, देख सकते हैं अंदर से भी कितनी स्पंजी और फ्लफी बनकर तैयार हुई है। तो इसी तरीके से बनाइए और खाइए।